हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर Saksham Academy के इस ऑनलाइन सेशन में। और आज का जो यहाँ पर हमारा सॉल्यूशन रहने वाला है सेट नंबर 827 का, हम कंप्यूटर और रीजनिंग का पोर्शन सॉल्व करेंगे। पहला सवाल हमसे पूछा गया था, निम्न में से कौन सी एक इनपुट डिवाइस नहीं है। इनपुट डिवाइस नहीं है का मतलब यहाँ पर था कि आउटपुट है इन चारों में से, यानी कि आपको आउटपुट बतानी थी। आप सीधे सीधे बताएंगे प्लॉटर। प्लॉटर जो हो जाती है वो हमारी यहाँ पर आउटपुट डिवाइस हो जाती है, और ये तीनों हमारे पास यहाँ पर इनपुट डिवाइस हो जाती है। बारकोड रीडर आपने नॉर्मली मॉल वगैरह में शॉपिंग करते हुए देखा होगा, जब आपके प्रोडक्ट पे वो स्कैन करते हैं तो वो डायरेक्ट कंप्यूटर को सूचना देता है, तो वो इस प्रकार बारकोड रीडर यहाँ पर आपका हो जाता है इनपुट डिवाइस। तो प्लॉटर आपका आउटपुट डिवाइस हो जाता है। एग्जाम में सीधे सीधे प्लॉटर पूछ लिया जाता है हमसे कई बार, तो आपको यहाँ पर प्लॉटर विशेष तौर पर ध्यान में रखना है कि प्लॉटर होती है हमारी आउटपुट डिवाइस। 87 है आपके पास, निम्न में से कौन सा एक सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइडर है। चार ऑप्शन थे आपके पास और आपको यहाँ पे बताना था कौन सा सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइडर है। बात करी जाए सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइडर की, होता क्या है, तो आप बताएंगे वायरलेस इंटरनेट सेवा, जिसमें इंटरनेट का यूज़ करने के लिए हमें अंतरिक्ष में जो हमारे उपग्रह होते हैं उनका यूज़ यहाँ पर करना होता है। तो चार ऑप्शन थे आपके पास और सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइडर आपको बताना था। आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर इंटेल सेट। जो इंटेल सेट होता है वो हमारा यहाँ पर सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइडर हो जाएगा। 88 है हमारे पास, डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप है। हमें यहाँ पर डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म बतानी थी, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन सी में दिख रहा है वर्ल्ड वाइड वेब, ये वर्ल्ड इस प्रकार लिखा जाएगा। आपको बस यहाँ पर ये ध्यान देना है, जैसे यहाँ पर भी वर्ल्ड वाइड वेब लिखा जा रहा है, परंतु ये जो वर्ल्ड है वो किस प्रकार हो जाएगा हमारा, इस प्रकार, और इस वर्ल्ड का अर्थ आपको पता है शब्द हो जाता है। तो वर्ल्ड वाइड वेब हमारे पास डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म आ जाती है। बात करी जाए इसके खोजकर्ता की, तो आप बताएंगे टिम बर्नर्स ली। 89 आपके पास, वीडियो गेम का जनक किसे माना जाता है। चार ऑप्शन थे आपके पास और आपको यहाँ पर बताना था वीडियो गेम का जनक, तो आप सीधे सीधे बताएंगे रॉल्फ बेयर। ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा वीडियो गेम का जनक हो जाएगा। बात करी जाए रुडोल्फ डीजल की, तो ये हमारा डीजल इंजन के खोजकर्ता आ जाते हैं। और ऑप्शन ए में आपको दिख रहा है कार्ल बेंज, ये हमारे पास ऑटोमोबाइल के आविष्कारकर्ता आ जाएंगे, जिसमें आपकी कार इत्यादि आ जाती हैं। तो इस सवाल का आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 90 है आपके पास, माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की स्थापना किस वर्ष हुई। हमें यहाँ पर बताना था माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की स्थापना। चार ऑप्शन थे आपके पास, तो आपको ऑप्शन सी में दिख रहा है सीधे सीधे 1975 हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की स्थापना आ जाती है। बात करी जाए इसके खोजकर्ता की, तो आपके पास दो नाम यहाँ पर आ जाते हैं, बिल गेट्स और पॉल एलन। पॉल एलन हमारे पास यहाँ पर दोनों नाम आपको इसमें ध्यान रखने हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की स्थापना 1975 हो जाएगा। 91 है आपके पास, राम श्याम की तुलना में अधिक धनी है परंतु सोहन जितना धनी नहीं है और रमेश की तुलना में अधिक गरीब है, तो श्याम है। हमारे पास यहाँ पर एक पजल दी हुई है और हमें इन चारों में से बताना है कौन सा उपयुक्त बैठ रहा है, यानी कि सही बैठ रहा है। आपको कह रहा है राम जो है श्याम की तुलना में अधिक धनी है, यानी कि आप यहाँ पर जिस पे ज़्यादा पैसा होगा उसे आप ऊपर लिखेंगे। यहाँ पर इस प्रकार आप राम लिख देंगे। हमें कह रहा है राम श्याम की तुलना में अधिक धनी है, तो राम को हम ऊपर लिख देंगे, जो अधिक धनी होगा वो उसके ऊपर आता जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका श्याम। राम पे अधिक पैसा है श्याम से। फिर हमें कह रहा है राम श्याम की तुलना में अधिक धनी है परंतु सोहन जितना धनी नहीं है, तो सोहन यानी कि राम से ज्यादा धनी है, सोहन को आप लिख देंगे ऊपर। इस प्रकार सोहन अधिक धनी हो जाएगा राम से। हमें कह रहा है राम श्याम की तुलना में अधिक धनी है परंतु सोहन जितना धनी नहीं है और रमेश की तुलना में अधिक गरीब है, यानी कि ये जो राम है वही हमारे पास यहाँ पर तीनों शर्तें राम से रिलेटेड हो जाएंगी, यानी कि जो राम है वो रमेश की तुलना में अधिक गरीब है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका रमेश, यानी कि राम से ऊपर कहीं भी हो सकता है रमेश यहाँ पर भी हो, परंतु आपको पता होना चाहिए राम से ऊपर कहीं पे भी हमारा रमेश आ जाएगा। तो अब हमें कह रहा है श्याम है, चार ऑप्शन थे आपके पास। ऑप्शन ए में आपको सीधे सीधे दिख रहा है श्याम जो है रमेश की तुलना में अधिक गरीब है, आपको यहाँ पर सीधे सीधे दिख रहा है। हमें बोला गया है श्याम के बारे में बताना था हमें, इन चारों में से सिर्फ ये जो शर्त है आपकी ऑप्शन ए रमेश की तुलना में अधिक गरीब है, तो आपको सीधे सीधे दिख रहा है हाँ ये जो श्याम है वो रमेश की तुलना में गरीब है यहाँ पर, तो ऑप्शन ए हमारा इस सवाल का आंसर हो जाएगा। 92 है आपके पास, यहाँ पर आपको एक सीरीज दी गई है और आपको दोनों प्रश्नवाचक चिन्हों के स्थान पर कौन से अंक आएंगे वो बताने थे। तो आपको ये सीरीज दिख रही है, जब आप चार गुणा तीन कर रहे हैं तो बारह आ रहा है और उससे अगला नंबर इसका इस नंबर का आधा हो जा रहा है, तो आप इसी प्रकार देखेंगे चार गुणा तीन बारह, तो छः गुणा तीन अट्ठारह, तो उसी प्रकार नौ गुणा आप तीन भी हो जाएगा, तो पहला नंबर तो हो जाएगा आपका प्रश्नवाचक चिन्ह पे सत्ताईस। अब आपको यहाँ पर सीधे सीधे दिख रहा है जो बारह है उसका अगला नंबर इस बारह का आधा हो रहा है, इस अट्ठारह का अगला नंबर इस अट्ठारह का आधा हो रहा है, तो वैसे ही जब यहाँ सत्ताईस आ जाएगा तो उसका अगला नंबर कौन सा हो जाएगा सत्ताईस अपॉन टू, यानी कि थर्टीन पॉइंट फाइव। ऑप्शन सी हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। 94 आपके पास, गौरव का परिचय कराते हुए एक स्त्री ने कहा इसके ससुर के पिता मेरे ससुर हैं, गौरव का उस स्त्री के साथ क्या संबंध है? ब्लड रिलेशन वाला सवाल है, जैसे जैसा आपको कहा गया आप नोट करेंगे। गौरव का परिचय कराते हुए एक स्त्री ने कहा, स्त्री कह रही है, यहाँ पर कोई स्त्री है और यहाँ पर गौरव है।
अब ये स्त्री इस गौरव के लिए कह रही है कि इसके ससुर, इस गौरव के, यहाँ पर गौरव की कोई वाइफ होगी और उनके जो पिता होंगे यहाँ पर वो होंगे गौरव के ससुर। आपको यहाँ पर हर चीज समझनी है। वो कह रही है इसके ससुर के पिता। अब इस गौरव के ससुर के पिता आप इस प्रकार समझेंगे, गौरव के ससुर यहाँ पर कब होंगे, गौरव किसी से विवाहित होगा और उनके पिता, तो वो हो जाएंगे गौरव के, ये हो जाएंगे ससुर। किसके हो जाएंगे, गौरव के। और उनके भी पिता मेरे ससुर हैं, यानी कि गौरव के ससुर के पिता ये जो हैं वो मेरे ससुर हैं। कौन कह रही है, स्त्री कह रही है, इस स्त्री के ससुर हैं। अब आपको यहां पर यह चीज समझनी है, गौरव के ससुर के पिता मेरे ससुर हैं। इस स्त्री के ससुर ये कब होंगे, जब ये स्त्री इसके बच्चे से यहां पर विवाहित हो जाएगी। आपको यहां पर यह भी समझना है, तभी ये इस स्त्री के ससुर हो पाएंगे। यानी कि ये दोनों हो जाएंगे हमारे पास हस्बैंड वाइफ, यानी कि ये स्त्री है तो ये हो जाएंगे हमारे पास हस्बैंड। अब आपको सीधे सीधे दिख रहा है, जब इस गौरव के ये ससुर हो जाएंगे तो ससुर की वाइफ क्या हो जाएगी, सास हो जाएगी, यानी कि ये स्त्री जो है वो गौरव की सास हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर पूछा हुआ था कि उस स्त्री के साथ क्या संबंध है, यानी कि गौरव का संबंध पूछा होता कि गौरव क्या हो जाएगा उस स्त्री का, तो आप बताएंगे यहाँ पर ऑप्शन बी दामाद। यदि आपको पूछा होता स्त्री का, स्त्री गौरव की क्या लगती है, तो आप बताएंगे यहाँ पर सास, परंतु आपको पूछा था गौरव का उस स्त्री के साथ, तो आप बताएंगे दामाद, ऑप्शन बी। 95 आपके पास आकाश 16 मीटर दक्षिण की ओर चलकर बाईं ओर मुड़ जाता है और 5 मीटर चलता है। इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़कर 7 मीटर चलता है, फिर वह दाईं ओर मुड़कर 12 मीटर चलता है, फिर वह बाईं ओर मुड़कर 9 मीटर चलता है। अब वो अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? डायरेक्शन वाला सवाल है हमारे पास। आपको बोला गया आकाश जो है 16 मीटर दक्षिण की ओर चलता है, ये हो जाती है हमारी उत्तर, ये हो जाती है हमारी दिशा दक्षिण, ये पूर्व और ये हो जाती है हमारे पास पश्चिम। अब आपको कह रहा है कि वो 16 मीटर दक्षिण की ओर चल रहा है। मान लीजिए यहां से 16 मीटर दक्षिण हो जाएगा हमारे पास इधर नीचे, ये वो 16 मीटर चल चुका है। फिर कह रहा है बाईं ओर मुड़ जाता है। अब जब वो नीचे चल रहा है तो उसका बाईं हो जाएगा इस साइड, और 5 मीटर चलता है। इस साइड चल के वो कह रहा है 5 मीटर वो चल रहा है। अब वो पहुंच चुका है यहां तक। फिर आपको कह रहा है इसके बाद वह उत्तर की ओर मुड़कर 7 मीटर चलता है। उत्तर किधर हो जाएगा? ऊपर को, जैसे आपने यहां पर देखा है। अब वो ऊपर चल रहा है 7 मीटर, तो 7 मीटर हो जाएगा आपका इस प्रकार। यदि आप इस 7 को और ऊपर ले जाएंगे तो ये 16 की लाइन के बराबर हो जाएगा, परंतु हमें सिर्फ 7 चलाना है, इसलिए आप इस लाइन से थोड़ा कम चलाएंगे। तो ये चला गया है वो 7 मीटर। अब आपको कह रहा है फिर वह दाएं ओर मुड़कर 12 मीटर चलता है। अब जब वो ऊपर देख रहा है तो उसका दाएं हो जाएगा आगे, इस प्रकार। और अब वो चल गया बारह यहाँ तक। फिर हमें कह रहा है, ये सवाल आपने सॉल्व कर दिया यहाँ तक, उसके आगे की लाइन है हमारे पास, फिर वो बाईं ओर मुड़कर नौ मीटर चलता है। अब इसके बाद जब वो इधर देख रहा है तो उसका बाएं हो जाएगा ऊपर को और वो चल रहा है नौ मीटर, तो इस प्रकार वो नौ मीटर चला गया। अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो प्रारंभिक बिंदु कौन सा हो जाएगा हमारा, ये यहाँ से उसने शुरू किया था और यहाँ पर वो अभी है, हमें इनके बीच की दूरी बतानी थी। आपको यहाँ पर दोनों दूरियों को बता देना है। तो आपको पता है यहाँ से यहाँ तक पाँच है, तो यहाँ से यहाँ तक भी पाँच हो जाएगा हमारे पास इसी प्रकार। फिर आपको दिख रहा है जब यहाँ से यहाँ तक बारह है तो ये यहाँ से यहाँ तक भी हो जाएगी हमारे पास बारह, तो यहाँ से यहाँ तक बारह हो गया तो सेम ऊपर भी हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक बारह। तो जब आप इन दोनों को नंबरों को जोड़ देंगे तो ये आपकी पूरी दूरी मिल जाएगी। तो बारह और पाँच हो जाता है हमारे पास सत्रह मीटर। ऑप्शन सी हमारा इस सवाल का आंसर हो जाएगा। बस आपको चीजों को कैसे ध्यान रखना है, ये सात आपको इस सोलह से बड़ा नहीं ले जाना है जब आप चलाएंगे उसे आकाश को, ना कि आप सात को यहाँ पर ले आएंगे ऐसे करके। बस आपको डायग्राम सही से बनाना है यहाँ पर, तो आप आसानी से दूरी निकाल देंगे। ऑप्शन सी सत्रह मीटर हमारा आंसर हो जाएगा। 96 है आपके पास ए पी ओ सी, उसके आगे है हमारे पास प्रश्नवाचक चिन्ह, फिर है हमारे पास I T S के और उसके आगे हमें दिया गया है एम वी यू एन. यानी कि आपको यहाँ पर क्या ध्यान देना है, ये प्रश्नवाचक चिन्ह कैसे निकलेगा, आपको उसके लिए सबसे पहले इस शब्द का I T S के का संबंध इस वाले शब्द के साथ निकालना पड़ेगा। तो अब आप जब अंग्रेजी के अल्फाबेट में देखेंगे ए बी सी डी लिख के इस प्रकार जेड तक, तो आई में आप कितना जोड़ेंगे कि एम आ जाए, तो जब ए में यदि हम डी निकालने के लिए कितना जोड़ेंगे तो आप बताएंगे ए में आप तीन जोड़ेंगे। तीन जोड़ने का मतलब कैसे है, अल्फाबेट में जोड़ना है। ए में आप एक जोड़ेंगे तो बी हो जाएगा, दो जोड़ेंगे तो सी हो जाएगा और तीन जोड़ेंगे तो आपका डी निकल जाएगा। इस प्रकार आपको यहाँ पर जोड़ना पता होना चाहिए। जब आप आई में इसी प्रकार चार जोड़ते हैं तो आपका एम आपको मिल जाएगा। फिर उसमें आप टी में दो जोड़ते हैं तो आपको वी मिल जाएगा। फिर एस में आप दो जोड़ते हैं तो आपको यू मिल जाएगा और के में आप तीन जोड़ते हैं तो आपको यहाँ पर एन मिल जाएगा। तो फोर टू टू थ्री अंग्रेजी के अल्फ़ाबेटों में आप सेम इन वर्डों में जोड़ते जाएंगे तो आपको अगला अक्षर मिल रहा है। अब उसी प्रकार आपको दिख रहा है ए, ए में आप चार जोड़ेंगे तो आपको ई मिलेगा।
फिर पी में आप दो जोड़ेंगे तो आपको आर मिल जाएगा, और ओ में आप दो जोड़ेंगे तो आपको क्यू मिल जाएगा, और सी में जब आप तीन जोड़ते हैं तो आपको यहाँ पर एफ मिल जाएगा। E R Q F, option A में आपको सीधे सीधे आंसर आपका यहाँ पर मिल जाता है। आपको बस यहाँ पर अल्फाबेट में ये अंक जोड़ने आने चाहिए। जैसे आपको बोला गया है ए का, यदि यहीं पर ए का आई की जगह पर ए होता और इधर पहला वर्ड डी होता हमारे पास, तो आप बोलते इस ए में तीन जुड़ रहा है, कैसे? बी सी डी। तो बस आपको यही समझना है। I am कैसे हुआ? जब इस आई में चार जुड़ा, टी में दो जुड़ा, एस में दो जुड़ा, के में तीन जुड़ा। 97 आपके पास यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो बाएं से छठे तथा उन्नीसवें अक्षर के मध्य कुल कितने अक्षर होंगे? हमें कह रहा है जो अंग्रे-, अंग्रेजी की हमारी यहाँ पर अल्फाबेट हो जाता है, वर्णमाला हो जाती है ए बी सी डी, इस प्रकार जो ये हम जेड तक लिखते हैं, हमें इसे लिखना था इस सवाल में विपरीत, यानी कि जेड वाई एक्स इस प्रकार और ए तक। फिर हमें बोला गया था जब आप विपरीत वर्णमाला क्रम में यहाँ पर लिख देते हैं अंग्रेजी में तो आपको बाएं से छठवें अक्षर, तो बाएं से छठवां अक्षर इधर से आप जोड़ेंगे एक दो तीन, इस प्रकार आपको यहाँ पर मिल जाएगा बाएं से छठवां अक्षर यू। और फिर हमें कह रहा है तथा उन्नीसवें अक्षर, तो हमें दिशा कौन सी हो जाएगी? बाएं से ही हो जाएगी। तो जब आप one two three four five six ऐसे करके, जैसे आपको सिक्स नंबर यहाँ पर मिल जाएगा यू, तो आप ऐसे करके इधर की साइड उन्नीसवें नंबर पे जाएंगे और उन्नीसवां नंबर आपको इस प्रकार मिलेगा एच। तो आपको यहाँ पर यू और एच के मध्य कितने हमारे अक्षर आते हैं वो बताने थे। तो आप जब काउंट करेंगे उन्हें तो आपके पास बारह आपको आंसर मिल जाएगा। ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। 98 आपके पास यदि पुलिस को शिक्षक, शिक्षक को राजनीतिज्ञ, राजनीतिज्ञ को डॉक्टर और डॉक्टर को वकील, वकील को हाथी कहा जाता है तो मरीज की जांच किसके द्वारा की जाती है? आपने पहले भी इस प्रकार के कई बार ये सवाल करे हैं, आपको सीधे सीधे लास्ट लाइन देखनी है। मरीज की जांच किसके द्वारा की जाती है? सामान्यतः कोई आपसे पूछता है तो आप बताते हैं डॉक्टर के द्वारा, और डॉक्टर को क्या कहना है तो आपको इस पंक्ति में दिख रहा है डॉक्टर को वकील। तो आपका आंसर यहां पर हो जाता है ऑप्शन ए वकील। 99 है आपके पास, निम्नलिखित आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। आपको यहाँ पर एक आकृति दी हुई थी और आपको इसमें त्रिभुजों की संख्या यहाँ पर बतानी थी। तो सबसे बेसिक तरीके इसका ये है कि आप यहाँ पर जो जो आपको सिंपल त्रिभुज दिख रहे हैं उनमें आप नंबर डाल देंगे एक दो तीन चार और पाँच। पांच त्रिभुज तो आपको यहाँ पर बेसिक तरीके से सीधे सीधे मिल गए। फिर आप देखेंगे एक और पांच कैसे, इस प्रकार एक और पांच, ये हमारे पास हमारा इस प्रकार आप साइड में नोट कर देंगे, एक और पांच, तो ये भी हमारे पास एक त्रिभुज मिल जाता है। फिर आप देखेंगे पांच और चार, पांच और चार, ये हमारे पास दूसरा त्रिभुज हमें मिल जाता है। फिर आप यहां पर देखेंगे पांच, चार और ये तीन, तो आप लिखेंगे पांच, चार और तीन। लिखना किस लिए है? अपनी याद के लिए, ताकि आप कोई ट्रायंगल गिन के उसे दोबारा ना गिनो। फिर आपको यहां पर दिख रहा है चार, तीन और दो। आपको बस यहां पर यह मिस्टेक नहीं करनी कि कहीं आपने चार और तीन को भी ट्रायंगल समझ लिया। ये चतुर्भुज है हमारे पास, चार दिशाएं हैं इसकी। तो आप यहां पर बताएंगे चार, तीन और दो, चार, तीन और दो, ये हमारे पास चार त्रिभुज हमें सीधे सीधे मिल चुके हैं। उसके बाद आपको दिख रहा है एक और दो, एक और दो हमारे पास यहाँ पर पांचवा त्रिभुज हमें मिल चुका है। फिर तीन और दो, तीन और दो, तो जब आप काउंट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, छह त्रिभुज आपने यहाँ पर बना दिए और पांच आपको अंदर बेसिक तरीके से मिल चुके थे। तो ये हो जाते हैं हमारे पास ग्यारह। परंतु इस आकृति में आपको एक चीज यहाँ पर सीधे सीधे दिख रही है, जो ये हमारा ये खुद आकृति का बड़ा त्रिभुज है, ये हमारे पास भी एक त्रिभुज हमें मिल जाता है, तो वो हो जाएंगे हमारे पास यहाँ पर बारह। तो इस प्रकार इस आकृति में कितने आंसर हो जाएंगे हमारे, कितने त्रिभुज हो जाएंगे, तो आप बताएंगे ऑप्शन बी, बारह हमारे आंसर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है हमारे पास, दी गई आकृति में त्रिभुज का अर्थ डॉक्टर, वर्ग का अर्थ प्रोफेसर तथा वृत्त का अर्थ विवाहित व्यक्ति है। ऐसे कितने डॉक्टर हैं जो विवाहित नहीं हैं? आपको बोला गया है आकृति में जो त्रिभुज है वो है हमारे डॉक्टर, यहाँ पर ये त्रिभुज हो जाता है हमारे पास डॉक्टर। वर्ग का अर्थ है प्रोफेसर, यानी कि जो वर्ग है वो है प्रोफेसर, प्रोफेसर को शो कर रहा है। और वृत्त यानी कि जो गोला है उसमें है हमारे विवाहित व्यक्ति, विवाहित व्यक्ति। आपको इस प्रकार यहां पर ध्यान रखना है। फिर हमें कह रहा है ऐसे कितने डॉक्टर हैं जो विवाहित नहीं है। सबसे पहले आप देखेंगे डॉक्टर, डॉक्टर में ये जो त्रिभुज में जितनी भी संख्या आ रही है वो सारे डॉक्टर हो जाएंगे। फिर आपको परंतु यहां पर लास्ट में शर्त दी गई है कि वो विवाहित नहीं होने चाहिए। विवाहित कौन सा पार्ट हो जाएगा हमारा इस आकृति का, ये गोले वाला, यानी कि इस गोले के अंदर जितने भी अंक आ रहे होंगे वो विवाहित नहीं होंगे। हमें बस यहां पर वही बताना था कि जो डॉक्टर है जो विवाहित नहीं है, तो यानी कि इस ट्रायंगल के अंदर के नंबर हमें बताने थे, परंतु वो इस गोले में शामिल नहीं होने चाहिए। तो जब आप इस ट्रायंगल के अंदर नंबर बताते हैं जो इस गोले में शामिल ना हो, तो आप बताएंगे ये एक और ये दो, पांच और छह भी इस ट्रायंगल के अंदर है परंतु वो इस गोले के अंदर भी है, तो आप बताएंगे एक और दो, एक और दो यानी कि टोटल हो जाते हैं हमारे पास तीन। तो ये तीन लोग वो है जो डॉक्टर हैं परंतु विवाहित नहीं है। तो आप इस प्रकार इस आकृति को यहाँ पर सॉल्व कर देंगे। तो ऑप्शन ए तीन हमारा इस सवाल का आंसर हमें मिल जाता है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का सेशन। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।